सथ शिरियकाल प्यारे विद्यार्थियों मैं सिमरन जीत सिंग्ग तोड़ा सार यांदा स्वागत करदा हैं जी अपनी ऐस ऑल्लाइन जमात वेचे जैसे आज आपा पड़न जा रहे हैं जी जो साथी ग्यारवी जमात वाली पुस्तक है पंजाबी साहित दरपन पाग पहला पाड़ रहे सी उत्तर नानक काल तो पाव है सतारा सो एक तो लेके जड़ा अठारा सो इसवी तकदा समा है उसनु किया जंदा उत्तर नानक काल दे समय जड़ा वार्तक साहित रचे आगया है जड़ा ओदे बारे अपा विचार चर्चा करनी है कि अपना गालगा करिये भि उत्तर नानक काल दे विच जेड़ा वारतक सही त रचेया गया। उदे विच केड़े केड़े वारतक नमूने जवें एकता जनम साखिया जवें रच्या गई है। जनम साखियां हो गिए उस तो बाद साखियां ते परचियां यह हो गिए ते जमें पर चीपा एकन याजी वाली परचिपा पात्षाई दस्वी की सौ साखी एविज़िगा बहुत जुरूरी है साखिया पर अडण शा जी दिया इस तो लावा जड़े टीके रचे गए पुद्धान का रहत नमें जिड़े रचे गए ने उस्तोबाद होकम नमें एस सारा वारतक साहत है ते को ज़ा अनवादत रचनावावी रचिया गई आने सभस्त में देखने है जवे यहारतियो सारथ नमें ये ज़ंने साक्षी है तो महत्यपूरन जड़िया जचनम साक्षीं रचाविए गिए जनम साखी किसे दे जीवननू लेके जनम दे नाड़ सबंदेता साखी, साखी होन दे कहाणिय कतरांदी। परमुक्छ जड़ी रचना रही है, एस काल देवेच उत्तर नान का काल देवेच साखी है, जड़ी ओहेगी या पाई मनी से वाई जनम साखी। आप बॉत महातिव पूर है ए यह साखी गुरु नान का देवजी दे जीवन नाल सबंदत है लब जनम साख्यां दे बारे जदो तुसीğ लिखना हैं पहली साखी दा तुसी नाम लिख लेना है पाई मनी सिंग वाली जनम साख्य इदा नाम लेक के तुसी की लिखना हैं उस् प्रसेद वार कवी पाई गुर्दास जी उना दी पहली वार दी कथा वारता दे पाई मनी सेंग द्वारा कीते गए टीके नू सुने सडाय रूप वेच पाई सूर्त सेंग चनियोट ने लिखती रूप पर दान कीता है बैस एए साखी है न जेडी असल देवेच की अभी पाई गुर्दास जी दी जेड़ी पहली वार है उस दी व्याक्या किती उस दे अर्थ कीते उस दा टीका किता उसनू सुनके कीने जी पाई सूर्त सेंग चनियोट ने सुने शुनाय रूप वेच उसनू लिखती रूप देता है ते लिखती रूप देवेच अपने सामने पिर किया या ओदा नाम की रख्या पाई मनी सेंग वाली जन्मसाखी ड़क्टर तरलोचन सेंग बेदी दे अनुसार केंदेवी अठारवी सदीदी एक महत्व पूर्ण रचन है पाई गुर्दास जी दी जड़ी पहली वार है उनु ग्यान रतनावली किया जन्दा है एसे ल बोला नु लिखती रूप दिता गया है ते एस जन्मसाखी नु ग्यान रतनावली किया जन्दा है दो नाम है दे तुसी दोने याद रखने है एक हैगी है एक दा नाम है पाई मनी सेंग वाली जन्मसाखी एक दा नाम है दूजा नाम है दा ग्यान रतनावली है क्यों क्यो लिए में याद रखेंगे न रूप रेके बना लिए अपने दमाग देवेंच अप्र हाह पाई गुरुदास्टी दी पहली वारदा ते उसे दे अदारते ही पाई मनी सिंग वाली जन्मसाखी नोवी ग्यान रतनावली के हाजन्दा है एदे वेचे किना कोश है देखो दोसो पची दे करीब परसंग है मतलब दोसो पची दे करीब साखियां दितिगा होई है ता एदे वेचे साथ साखियां गुरु नानक देवजी तो बाद होई गुरुदास्टी नान सबंदत है दोसो पची दे करीब साखियां जीना दे वेचे साथ साखियां जेडियां गुरू नानक देवजी तो बात जड़े होए है गुरू उनादे जीवनान सबंदत है ये साखिया जड़े पाई बालेवावले जनम सिकत साखी देव उपर अदारत है जड़ेया साखिया जड़ेया अंकित कीतिया गई है उस्तों अलावा कोई होर मतलब एस उत्तर नान का काल देवेच जनमसाखियां सुबंदी कोई बड़ी रचना कोई महतवपूर्ण रचना नी मिल दीगी बस कोजकर अचनामा मिढ़ दिया जनमसाखिया दिया तूसी सब तो जड़ी महतपूरण जनमसाखिया जीदे बारी गल्ला महतपूरण याद रखनीया तूसी ओ है कि यह पाई मनी सेंग वाली जनमसाखिया जीदा दूज़ा नाम ग्यान रतनाव लिया कुछ होर जमें लिख जड़ी मेन जड़ी पाई मनी सेंग वाली जनमसाखिया उदा जड़ा वेरवाय तूसी याद रखना है उना पागाल कार दे है साखिया ते पर्चिया दी साखिया ते पर्चिया दे वेच्च जड़ी साखिया एक सिखा दी पागतमाला एस उनू पागत रतनावली वी किया जेड़ी एपाई गुर्दास जीदी ग्यारवी वार्दे उपर अधारत है। जेड़ी पाई मनी सेंग जी ने ही रची है। जेड़ी पाई मनी सेंग वाणी ओधी पाई जेड़ी यो काट पंजाबी है। जेड़ी पाई रतनावली है। जेड़ी आप सिखादी पाई मनी सेंग जीदा दूजा नाम पाई तरतनावली है। यह देविच पंजाबी पाशादा प्रवाव जयादा है। यह याद रखना है। उस्तो बाद आप अगाल कर दे हैं। एक हो रहा है परची पाई नहीं जी। जदो आपा पढ़ दे हैं साखियां ते परचीयां साखियां दे वेचे तुसी एकी याद रखनी है। सिखादी पागतमाला। चाऊ ता तुस्ही साखियां ते परचीयां नगाड़ कर सकतेो। थि साखियां लेखके ते तुसнибh लेख दे लाओंין-जी शिखादी पागतमाला। उस्तो बाद लेख दे परचीयां परचीयां ते चलने हैं – परची पाई कनायां जी। परची तो पावी साखी होंदा है एक तरह दा एक साखी जा अनेक साखियां दे सग्रै वास्ते वर्तिया जान दा है उदे वास्ते ए परची जड़ी पाईसाज राम दी लिखी होई है परची पाईकनाया जी जड़ी ए पाईसाज राम जी दी लिखी होई है वी कांडा दे वेच लिखी होई है पाइकन याजी दे सदाचारक ते अदे आतमक पाखनू है प्रस्तुत कर दिया है संखेप शैली वेच पंजाबी पाशा ते लिखी गई है ते उपर ब्राज ते साध पाशा दा प्रबाब जयादा है वी तुसी याद रखना परची पाइकन याजी उस तो बाद गल कर दे है परची पाशाओ दसमी की ये रचना है जेली ए दे वेच प्यास आखियं हन। पया साखिया हन जी दे वेच आठ साखियां जेडियां पहले आठ गुरु सहबाना नाण, चार साखियां जेडियां नौवे गुरु गुरु तेगवादर जी साहब नाण सबंदत ने, ते बाकी ठत्तियां जेडियां साखियां दसमें गुरु गोबन सिंग जी दे नाण सब जेडी बरतान तक ते व्याख्या परदान है बोली पंजाबी है पर बरजपाशा दा प्रबाव है यह वी तुसी जाद रख सकते हो गला उस्तों बाद कहला कर दे है साउ साखी दी साउ साखी दा दूजा नाम है गोरतनमालवी के है जन्दा इसनों साखी यह रचना दा मूल नामता है गोरतनमाल पर पाठका मेंचे साउ साखी दे नामनाण प्रसेद है एदे विच गुरु गोबिल सेख जी दे जीवन सबंदी लग पाग साखी दर जहन अंदर ली गवाई दे अनसार एदा रचना काल है सतारा सो चंटीश वी है उत्तर नानक काली बन दा सारा सो ए तो पहले इस दी बड़ी मानता सी पारे इतिहासक तथारान मेल नहीं खांदेगी इस करके इदा प्रबाव है जिड़ा ए रचना सिर्फ नामतारी संपरदायते नियांग सिंगा तक की सीमत रह गी है बिजड़े विदमान लोक ने जिड़े इतिहास पड़ देने इतिहास हुआ उस नामदा एक व्यक्ति मन्लिया जायदा है जीदेबारे च्च क्या नहीं जा सकता भी इसे नहीं लिए तुसी जाद रखना है आपि इस दा लेखक है जटा साहिब से नाम धाय को एक टीनू मन्या जन्दा हैं उस्तों बाद गल करदेयां साखियां पाई अड़न शाजी दीयां साखियां पाई अड़न शाजी की ने लिखी है पाइक न याजी दवारा जड़ा सेवापंथ चलाया गया सी ओते परतापी संत si Kehe hai पाइक अडंशाधी पाइक न याजी वगो जड़ा सेवापंत चलाया गया सी ते ओते प्रतापी संत होयはい ते उनहादी प्रसिदी कारनी ता सेवा पंत्दा नाम बाद देच अड़न शाही संपर्दाईए भी लिखिया गया जीदेविश अड़न शादि जा व्याखियान बचल बलास उना दे उना दिया कथ वारतामाचडिया कर दे सिगी उना दे किसे नजदी की सर्दालूने इनों लिख देता पाई अड़न शाजी दा कोई शर्दालूसी सेव कसी होना दा उने इना गलानों लेखके तेक बनाता साखिया पाई अड़न शाजी किया अड़न शादे नाल नाल साड़े जो गुरू होए है संत पगत महापुर्श उना नाल सबंदित साखियां भी मिल जान दिया है इस तो बिना बचन सुखन गुष्टा एवी वारतक रूप मेंच लिखिया जान दिया रही है बचिसी जड़ी गाला होथे तयाना सल उसी कर तयान रखनी है साखियां पर अड़न शाजी की एँ इस जड़ा उतर नानक काल है उतर नानक काल दे in पहुंच और प्रसथ वारतक रचना रची जान दी रही है गुर्बानी दी व्याख्या करनी उसनों टीके कहा जान्दा टीके लिखन दी प्रमपरा जेडी एक दो तो शुरू हुंदी ये पलता देखो गुरु अरजन देवजी दा पती जासिगा सोटी महरबान उने शुरू कीती है प्रन्तू टीके दा सही विकास है जड़ा ओ अठारवी सदी देविच हुंदा है जवे आठ टीके ये कतरा दे ग्यान रतनावली ते सिखांदी पगतमाला ए पाई गुर्दास जी निया वारादे एक प्रकार दे टीके हन जड़ा ग्यान रतनावली है ओ पाई गुर्दास जी दी पहली वारदा टीका है मतलब पाई गुर्दास जी दी वारदी व्यक्या किती है ना इस करके टीका हो गया होगे ते जड़ी हगी है सिखांदी पगतमाला ए पाई गुर्दास जी दी ग्यारवी वारदा टीका है हो नाम आएना सूर्थ ससंग पाई, सूर्थ सिंग ने कोई टीकें दी रचना कीती है, जप जी सहीब दा टीका कीता, आसा जी दी वार्दा, सिद गोश्ट दा, टीका पटी, जड़ी पटी बानियां दी है, गुरुनान के देव जी दी रच है, यह प्रसेद कोई टीकें ने, उ उंकार धखनी उंकार बाणी है जड़ी आसा दीवार सित गोस्त ते अनांद साहब बाणी दे कुल छे टीके कीते है स्वामी अनांद करने। उसलों बाद कुछ और वी टीकें दे नाम दिते हैं तुसी याद रख सकते। बाकी दो ज्यादा महत पूरण है। जड़ी आगला लिखिया हुई है भी टीके दी परंपरा जड़ी गुरु अर्जन देव जी दे पती जे सोड़ी मेरबान तो शुरू है सी। पर इदा असली विकास है जड़ा अठारवी सदी वे जवे चोंदा है। क्यार रतनावली ओपाईघ गुर्धास जी दी पहली वार्दा ठीक है। जारवी वार्दा ठीक है उपाईघ सूर्थ सेंगं जी ने ठीके कीते है। उस दा जिकर करना है तुसी स्वामी अनननदमध कन दे 6 ठीक हैं दा जिकर है। इनना बहुता हुण गल कर दें उथानका उथानका है जेडि ए मूल रूप देवेच गुर्बानी दे नाली सबंदत है गुरुआ दी बानी दे नाली सबंदत है ए टीके जा परमार्थ तो वक्री के समधिया हल टीके दा दूजा नाम परमार्थ भी किया जंदा है परमार्थ मतलब आर्थ कारदेने गुरबानी दे उसनों परम आर्थ किया जंद अठारवी सदी दिए भेच गुरु ग्रांद सभी दे नामना न सबंदेत दो अड़ छपिया उथानका में पाइमनी सेफ जीदे नार सबंदे तो ओठान का मिल दिया है, जीना दे लेख के वारे नीजानकारी मिल दी, एक अनुमान है, वैस इनी गाले तुसी याद रखनी है, भी उठान का दे वेच्छ थुसी दो जड़े मिल दिया, बस वन दा जिकर कर दी, तुसी शीरी जड़ा ग्यान संपर्दाइसी उन्हादे जड़े विद्वान होए ने बाद वेच उन्हावलों कीते आगया रहत नामें रहत नामें आवेच शेखतरमदी मर्यादानू चित्रया जंदा है एक सेखदा जीवन जड़ा ओ किवेदी मतलब होना चाहिदा है एक गोर सकथ जीवन नूँ जड़ा आपा मतलब लिखन वास्ते जा कहलो भी एक सेखदे जीवन देवेच रोजाना जीवन कहलो भी उने केडे केडे नियम केडिगा केडे केडे सधा आधोने अपना होने है उसनु किया जंदा रहत नामें रहत नामें लिखन दी प्रेशना relevant जड़ी प्रम्प्रे ए गरु गुरुह गरुरुः नियुकर गुर्म्रसेंग जी तो चली है 16G भरे निकट वर्फिः ने हम पहां सारी निकट वरंति शिर लुम जी जिनने ए Tigers नामें लिख nên जे में एक रहत नामा तुसी याद रखना है पाई प्रलाद सिंग दा रहत नामा एक कवता रूप दे विच है पाई नंदलाल रहत नामा एवी कवता रूप विच है पाई देशा सिंग रहत नामा कवता रूप विच लिखिया है पाई चौपा सिंग रहत नामा वार्तक तेन रहतना में कवता रूप विच कीदे कीदे आपाई प्रलाग सेंग नंदलाल ते देशा से ते वार्तक रूप विच दो जड़े लिखे गए रहतना में चौपा सेंग ते दया सेंग याद रख्यों ठीक है जी उस्तो बाद जेवे इन तो बिना प्रेम सुमार्ग नाम दा गरंत जड़ा है गा प्रेम सुमार्ग गरंत ना दी रहतना में अदी पुस्तक भी मिल दी है का एवी तुसी जाद रख सकते हो ठार्वी सदी दे मद दी रचना है पाईरं तीर सेंग एसनु गुरुगोबन सेंग जी दुवारा लिखाए बुद बिवेक रहतना में उपर अदारित रचना मन दे हैं मिये प्रेम सुमार्ग जड़ी है गुरुगोबन सेंग जी दी एक रचना है गेड़ी बुद बिवेक हो दे उपर अदारित है इवी तुसी जाद रख ले हो तरलोचन सेंग बेदी इसन मिल दे है गुरुगोबन सेंग जी तो बाद बंदा सेंग बहादर माता गुजरी माता सुन्दरी माता साइब देवा वन्नो जारी कीते होकमना में प्राप्त होंदे हम बंतर दे पाकतों बनावट दे पाकतों होकमना में दे वेच पहला मंगल सूचक चेन जड़ा लिखिया जानदा सी जेवें एक ओंकार लिखता शिरी सातगुर प्रसाद एक ओंकार वाहिगुरु जीदी फते एक ओंकार सातगुर जी ऐस तरह जेवें एक मंगल सूचक चेन लाई जान दे हुंदे सी, हुकम ना मा जारी करन तो पहला, अंकित हुंदे हुंदे सन, ते संदेश लिखे जान तो बाद गुरू साहिब दे निशान, बंदा सिंग बहादर दे कोले ता अपनी मोर सी, बंदा सिंग बहादर कोल, माता साहिब कोर जा माता सुंदरी जी अपने निशान नीदे बजो एक चिन अंकत कर दे सन एवी तुसी थोड़ा याद लाख लिए इना गलानू हुकम ना मेलू उस्तो बाद अनुवाद तरचनावा हुई है को जिका अनुवाद कीते गई है दूजियां पशावा तो पंजाबी देवेचा अधियात्मिक समाजिक राज संस्क्रत तो विवेक सिंदू ए प्राकरत पाशा तो पंजाबी विच अनुवाद ग्यान प्रबोध उदे चंदर नाटक ते ए ए अजिडा ए संस्क्रत तो पागवत महापुराण ए संस्क्रत तो विश्णू पुराण वी संस्क्रत तो पगवत गीता वी संस्क्रत तो यो एक तुसी एक पहला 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 पारस पाग याद राख लिए मारकंडे पुरान याद राख लिए अचार होगे एक पागवत गीता याद राख लिए पांजे तुसी याद राख लिए मतलव जदो तुसी पेपर दे विच जे में प्रशन आजे की जड़ी उत्तर नानक काल दें विच जड़ा रचिया गया जड़ा वारतक साइथ है ओदे सुबंदी एक नोट लिखो ता जड़ी अगलना मैं तो अनुदसिया भी आगलना है त उसी जरूर याद रखने हैं विद्यारतियों हर हाल दे विच यह जड़ीं एक तो आड़े वास्ते ज्यादा जरूरी है बाकी जड़ीं गलना ओव बहुत मतलब सदारन गलना जड़ीं है ओं मैं तो अनुषडवा देती हैं दे विच ओं सो प्यारे विद्यारतियों ए सब्सक्राब तो हुंदा जी सत शरीय का